हुँ जिगनाधकर, प्लेसिंग स्टीम थाने, महराश्रती, ब्रम्मर्शी, सुभाश पत्तरीजी नूँ पुस्तक, आत्म जागरुतीना रहस्यो, संकल्प शक्ती औने वाक्षेत्र नू ओडियो 11 एटलिके ओडियो नंबर 11 गुजरातीमा लईने उपस्तिच्चू तूल ना, एटलिके सरखामनी, एटलिके कंपेरिजन ना करो, आपना माता पिता अने भाई बहन कैपण समझा विचारिया वगर पोतानी राय आपता रहे छे, आपने इन्योपर विश्वास पन करी लईये छिए, अने एक विश्वास राखी ने आपने जिवता रहे छिए, अथवा, आपने लखवामा पाछळ छिए, अजान तामा बालकोंने तूलना एटलिके सरखामनी करवानू शिक्वे छे, शो तूलना करवी आवश्यक छे, कोई जीव जिनतु ए तूलना करी, क्यारे वनस्पती ए तूलना करी, तो आ मनुष्य तूश्या माटे तूलना करे छे, जे छे, जे उचे, इने स्विकार करता सी शीखो, अने बालकों पर प्रोच्चाहन बरेला शब्दोंनो प्रयोक करीने जादू तो जूओ, छोक्राओ रडता नती, छोक्रियों जाड पर चड़ती नती, आवश्या तूलनात्मक शब्दोंने सामडीने भावना उने सं अन्ताडवा वाडा पुरुष, अने शारिरीक महनत करता डर्नार महिला ओ जिन मले छे, माता पिता पोताना संसकार, पोतानो विश्वास, अने आस्था बालकों पर मुके छे, इमनी घणी भावना उशब्दोंना स्वरूप मा बालकोंने प्रभावित करे छे, बालको पोत पोतानो आत्मविश्वास गुमावी दे छे, अने पोताना विश्वे एक विश्वास बनाविले छे, एने अनुरूप इमनो जीवन चालवा लागे छे, बिजाना सकारात्मक, अत्वान अकारात्मक शब्दों पोतानो कारिया करियू, व्यक्तिने दुख पहुचाडियू दुखनू कारण अग्नान छे, तमे तमारा मन अने भावनाव विरुद्ध काम करो छो, अने एना पर विश्वास करो छो, एज दुखी करे छे, पोतानी जातने अस विकार करीने बिजाने अनुरूप साच्यू के खोट्टू इनो निर्नाई करो छो, अने पोतानी सार पारकवा लागो छो, फर इग्जैंपल कोई ये कहे छे कि तमें सारू गाता नथी, तो तमें कितलू पन सारू गाता हो, ये तमारा मन मा ध्रड विश्वास थाई जाये छे कि हूँ सारू गाई नथी शक्ती, गणिवार दुख बिजाना खोट्टा द्रश्टी कोण के शब्दोना प्रयोक थी नहीं, फरंतु सामान्य ग्नान नो उप्योग ना करवा थी पन थाई छे, पाप क्यारे शरू थाई छे, ज्यारे आपने जातनो अस्विकार करिये छे, आत्म अस्विक्रूती सव थी मोटू पाप छे, वाक शुद्धी, वाक शुद्धी थी, आप अपने नर्क ने पन बदली शक्ये छे, आ समय आ बीजने उगवानो अउसर पोता ने आपो, जो मनुष्यनु मन, प्रेम ना बीजों माटे उपजाओ छे, तो खरेखर विक्सित थाशे, एनी देखबाल करवाती ते अंकुरित थाशे, अने प्रेम ना बीजों थी भराई वाक शुद्धी नों मतलब छे, कि पोता ना जात ना दुश्मन जाते ना बनो, जो तमे कोई ने अपशब्द बोल्या, तो ए पन पाचा बोल शे, एटले तमारा अपशब्द फरी ने अपशब्दों ना रूप मां तम नेज पाचा माल शे, पोता नी भाशानों साची र परिवर्तन मां परिवर्तन देखा शे, जे व्यक्ति भाशानों सटिक प्रयोक कर शे, तो आखरे तेना मगज मां थी भावनात्मक जेर बाहार आऊ शे, परस पर संबंधों वच्चेनों जेर समाप्त थाई जशे, भाशाना योग्य उप्योक थी, बिजी व्यक्ति तमारा पर नकारात्मक जादू करी शक्षे नहीं, समझी विचारी ने बोलवा थी, खराब विचारों मनमा आऊ शे नहीं, पर उन्तु एज विचार टक शे, जे प्रेम थी जन में शे, तमें तमारी पोतानी भाशानी गुणवत्ता एटले के क्वालिटी जान शो, तमने सारू ल आक्षे, साथेज तमें खुशी औने शान्ती तथा आनंद मलशे, वाणी नी शुद्धी थी, तमें नरक ने पन बदली शक्षो, आ समय तमारी जातने आ बीज ने उगालवानी तक आपो, जो प्रेम ना बीज माटे मानस नुमन फळदुरूप छे, तो ते चोकश वत्ष एनी देखरेक करवाती, ते अंकुरित थशे औने प्रेम ना बीजोती भराई जशे, याद राखो कि धरेक शब्द साच्चो, सटिक औने प्रेम भरी मीठी वाणी मा होए, पोता ना थी शरूआत करो, आ जादू शरू करो, जारे आपने प्रेम पुरक वेहार करिये छिए अने प्रेम पुर्ण मीठी वाणी बोलिये छिए, तो एना जेवूत सुन्दर वातावरन आपनने मले छे, पोताने यू भान कराओ, कि तमें विलक्षन छो, महान छो, उताने प्रेम करो छो, जे वातो तकलीफ आपे छे, ये बद्धाज नाना मुटा समझो ताने आशब् तोड़ी दो, जो एक व्यक्ति आ करी शके, तो बद्धाज करी शके छे, आपने बद्धा मनुश्य एक जेवू शरीर, दिमाग, लईने आव्या छिए, आए एना पर निर्भर करे छे, कि तमें नरकनी जिनगी जीवी रहेला लोकों नी वच्चे रहीने पन, स्वर्गनी जिनगी जिवानी चाहत किटली शे, फक्त शब्दों नो साच्चो प्रयोक करी ने, जो तमें फक्त नकारात्मक वातोच कहता रहे शो, अने फक्त अप्रिय वस्तू माटेज बोलता रहे शो, तो वास्तव मां तमें तमारी जात ने एक पोपट नी जेम पांजरा मां कैद क करी रहे शो, एक अप्रिय वात कहवी, अने जेम के ए पिंजरा मां एक तरफ लाकडी मुकवानी पोताना जहाते मनुष्य पोताना हीत उपर तालू मारे शे, जे महान व्यक्तियोंनू जीवन शांदार होई चे, इपोतानी प्रिय वस्तू विशेज हम्मिशा बातो करता हो होई चे, आरी ते ते वो सारी वस्तू वो पोताना जीवन मां आमंत्रित अने आकर्षित करे शे, अने इनू आवाहन करे शे, पोताना लक्षय ने मिडवां माटे ए इटला जाजाद, इटले के मुक्त होई चे, कि जेटलू एक पक्षी, महरबानी करी ने ए पिंजरानी पाडियोंने तोडी नाखो, चे मां तमें कैद छो, फक्त प्रिय वस्तू वना विशेज वातो करो, सारू ए हशे, कि तमें अख्षा दिवसमा थैली सारी घटनाओ, अने वस्तू वना विशेज वातो करो, ए नफानी वातो करो, जे तमें तमारा दंदामा मेडवा मांगो तमे पन सारू जीवन बदली शको छो, बीजा पर नियंत्रन करवानू छोड़ी दो, कडवा वचनोनो त्याग करो, पोतानी उर्जानो साची दिशामा प्रयोक करो, तमारामा प्रिय वस्तुओ माटे बोलवानी घणी बदी शंक्षमता शे, एटलेज जीवननी दरेक सारी व अने उर्जानो संपूर्ण रिते उप्योग करी शक्षो, हम्मेशा याद राखो कि शब्दो साचा होई, कि खराब एटलीट सटीक ताथी पोतानी जाते तमारी तरफ पाचा आऊशे, जे रिते परवतोंना विस्तारों माती शब्दोंनो पढ़गो पड़े शे, सत्य बो अने जीवन मां परिवर्तन ना पोतेज साक्षी बनिये शे, तो सत्य जातेज ध्यान, मन और बुद्धी द्वारा आपणू मार्ग दर्शन करे शे, तमारों स्वभाव, तमारों बीजा प्रत्यनों व्यवहार, तमारी जीवन शेली बद्धूज बदलाई जाए जाए छे जो आपने जातेज साच्चा नथी, पोतानी वातों थी फेरवाई जैये छिये, तो आपनने एवीज प्रतिक्रिया मल शे, आपने हम्मेश पोतानी वात पर, पोताना इरादा पर खरा साबित्थवानू छे, आज आपनी परंपरा छे, रगु कूण नी रीत सदा चलियाई प्राण जाये पर वचन न जाये, भाशानो निर्दोश प्रयोग, निश्पापनो अर्थ शूँ छे, निश्पापनो मतलब छे पाप थी मुक्त, बदाज धर्मों पाप अने पापियों विशी चर्चा करे छे, परन्तु आपने ए समझू पड़ छे, कि पाप करवानों अ आप छे, जारे तमे पोताना विशे कोई धार्णा करो छो, कि पोताना पर आक्षेप मुको छो, गेल्टी फील करो छो, तो तमे तमारी जविरुद थाई जाओ छो, निश्पाप थाऊ, एकदमा नू विरुद्ध छे, निश्पाप भाशानों निश्पाप प्रयोग नो अर्थ छे, एवी शब्द रचना जी आपड़ी विरुद्ध जती नथी, जो क्यारेक हूं मारी जातने ज प्रेम करू छो, तो चोक्कस ज पोताना वार्ता लाप मा क्याक ने क्याक, हूं ए प्रेम ने पन व्यक्त करीश, जो शब्दों नू निश्पाप प्रयोग थयो छे तो आ प्रेम नी प्रतिक्रिया पण एज रूप माओ शे, जो हूं तमारो आभारी छू, तो तमे पन तमारा प्रती कृतग न हशो, जो हूं तमारी साते स्वार्थी बनी जैश, तो तमे पन स्वार्थी बन शो, हूं तमारा पर मारी वातनो जादू करीश, तो तमे पन अने प्रेमनी दिशामा खर्च करवी जो तमे पोतानी जाद साथे आ समझूती करो कि भाशानों निश्पा प्रयोगज करशो तो मात्र सारी मनुदशाना कारणे तमारा द्वारा सत्य प्रत्यक्षत हसे अने इना थी तमारी अंदर दबायोलू भावनात्मक जेद बहार निक युध्ध्ध थतु मुहमद आस्तिक हता त्याना बध्धा लोको नास्तिक हता अत्वा मूर्थी पूजक हता अ मुहमद निकुणों पासक हता परन्तु तेमने गणी वार युद्धो करिया एक वार नीचे पड़ी गया तो एक नास्तिक महमदनी गर्वदन पर तर्वाल मुकी ने कईू के हवे शु तमारों खुदा रक्षा करशे क्या छे तमारा अल्ला शु तमने मारी रहया छे त्यारे मुहमद शान चित्ती हसी रहया आता स्मित साथे इमनी आँखों मा जोई ने बोलिया मारा अल्ला मारी रक्षा करसे आवा समये एटले कि भाईबीत समये मा पन प्रसन चित थाईने समीच साथे मदूर वाणी सामडीने नास्तिक गबराई गयो एना हाथ दुरुजवा लागया एनी तल्वार नीचे पड़ी गए परन्तु महमद तेनी तल्वार ने हाथ मा लईने नास्तिक नी गर्दन पर मुकी ने बोलिया हावे तारी रक्षा कौन करशे तारा तो अल्ला पन नती हावे तू कोने बुलाव शे ए भाईबीत थये गयो एने पोताना तमो गुण प्रमानेच कार्य कर्यो निडर महमद इने मार्यो नहीं ते शरण मा आवी गयो अने महमद इने शरण आपी एटले पोते पोताना गुणों ने प्रमाने तेओ पोताना कार्यों करता गया ते थी कोई पन व्यक्ति नी क्रियाओने दोश आपी शक्किये नहीं तो पची कोने दोश आपवानों? भावना जगतने दोशी ठेरवी शक्षो नहीं, कारिय जगतने दोशी ठेरवी शक्षो नहीं, तो पची वाग जगत अच दूशन अने ब्रश्ट थवानी संभावना राखे छे. प्रथम भावना क्षेत्रमा आपणे बद्धा मुक्त चीए, चेश्टा क्षेत्रमा आपणे बदा पर तंत्र चीए, चेश्टा क्षेत्रमा पोताना गुणोंना बंदी चीए, आगुण क्या थी आवे शे, आपणा अनेग जन्मुना कर्मुनों सर्वाडों चीए, आपणा संसकारोनों समुदायाज आपणों गुण चे, आ गुण बदलता रहेशे, परन्तु घणा दीरे दीरे ज एमा परिवरतन आवेशे haven मधारे समय में नाना नाना परिवर्तन थता आघडवदेसे एमा मुट्टा परिवर्तनों नी संभावना नथी। मुट्टा परिवर्तनों अत्वा बदलालो, आपणने क्या करी शक्केशे? jam virgin kshetra मा, एटले के वाक खेतर मा आपणे बदलालो करी शक्केशे त्रीजा क्षेत्र बातो नो क्षेत्र शे